पूड आइटम्स है जिसको खाने से आपकी जो फॉर्टिलिटी है इसको एकदम से बूस्ट मिलेगा काफी आपकी फॉर्टिलिटी इंक्रीज हो जाए कि आपकी एक्की क्वालिटी और आपके एंटोमीटर लाइनिंग जो है वो बहुत ही अच्छी हो जाएगी आप चाहिए ब्रोकली को रात को जो है अवाइड करी थोड़े सा गैसी होती है गैस बनाती है तो आप दिन में आपको ब्रोकली को लेना है कच्छा भी खा सकते हैं इसको और पका कर भी खा सकते हैं अगर आप थाइरोड पेशन है तो आप इसे कच्छा ना खाए आप इसे पका कर इसे तो आपको तिल्क जरूर खाने हैं, अगर आप सीट साइकल नहीं भी करना चाहती, तो आप तिल्क जरूर खाईए, जो सीट साइकल है, वह ने आपको पुरानी दूसरी जो मेरी वीडियो में, लिंक रिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, इसमें मैं आपको डाइप प्रॉप और सर्दियों में भीको कर रिखाएं तो जादा अच्छा रहेगा, तो आपको एक क्वालिटी से काफी फोल्ड इंक्रीज हो जाता है, नेक्स्ट में बात करूँगी, किनुआ की और जो आपका होता है, मल्टी ग्रेन आटा होता है, उसकी और मैं आप मिलेट्स की भी बात अच्छा रहता है, आपकी जो फर्टिलिटी को इन ग्रीज करता है, आपका जो हाई फाइबर डाइट है या आपके जो ब्लड प्रेशर, ब्लड कोलेस्ट्रोल करता है, तो आप इनको अपनी लाइट डाइट में इन दोने चीज़ों को आप ज़रूर शामिल करिए, नेक् पालक, गीया, तोरी, परबल, भिंडी, और कोई भी आपको ग्रीन लिफी वेजटेबल या फिर आपको ग्रीन लगी वेजटेबल आपको देखकर खानी है, तो इससे आपके जो है इसमें भरपूर मात्रा में वह सारी न्यूट्रिंस होते हैं, जो आपकी फर्टिलिटी को अच्छा रहेगा, नहीं तो आप अपनी सब्जियों में टामाटर खाईए, तो बहुत ही अच्छा रहता है, इसके अलावा आपको जो ओरेज और रेड के जो फ्रूट्स होते हैं, वो बहुत ही अच्छे अच्छे आपको काम करते हैं, और आप इसके हजारों फाइदे आ अगर आप अगर आप अगर आप ट्रीटमेंट भी ले रहे हैं तो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहता है, तो आपको यह लास्ट नवन दालीस्ट जो डालचीनी है वो आप अपने जो डाइट में शामिल करें आप अपने सब्जियों में पानी में सिंप्री जो जो ज अब दालचीनी को बाल लेजे और इसको चान कर पी सकते हैं आप दालचीनी स्टिक को भी उज़ कर सकते हैं पाउडर को भी उज़ ज़ाएं